हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम अभ्यास प्रश्न बैंक सामाजिक विज्ञान को हल करेंगे। तो इसमें हम प्रश्न क्रमांक 127 से हल करना था। तो इसके पहले के प्रश्नों को यदि आपने हल नहीं किया तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं, वहां से पहले इस वीडियो को देखें, फिर उसको हल करें और फिर इस वीडियो में हम प्रश्न क्रमांक 127 से हल करेंगे। तो देखिए, प्रश्न क्रमांक 127 है, नदी अपनी तीसरी अवस्था यानी वृद्धावस्था में कौन सी भू आकृति बनाती है। अब हमें प्रश्न पूछा गया है कि नदी अपनी तीसरी अवस्था, तीसरी अवस्था कौन कहलाती है, वृद्धावस्था में कौन सी भू आकृति बनाती है। ऑप्शन नंबर ए लिखा जलप्रपात, ऑप्शन नंबर बी विसर्प, ऑप्शन सी है डेल्टा, ऑप्शन डी है छाड़न झील। तो बताइए कि नदी अपनी तीसरी व्यवस्था में कौन सी भू आकृति बनाती है। नदी अपनी तीसरी व्यवस्था में डेल्टा आकृति बनाती है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही है, डेल्टा आकृति बनाती है। तो 127 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। फिर प्रश्न क्रमांक 128 है, हमारे घर में चूल्हे में जो कोयला माँ उपयोग करती है वह किस प्रकार की सेल है। अब बताना कि जो हम घरों में चूल्हे में जो कोयला उपयोग करते हैं वह किस प्रकार की सेल है, यह हमें बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए लिखा है कायांतरित सेल, ऑप्शन बी है अग्नेय सेल, ऑप्शन सी अवसादी सेल या ऑप्शन डी है ग्रेनाइट सेल। तो बताइए किस प्रकार की वह सेल है। वह है अवसादी सेल, यानी ऑप्शन नंबर सी। 128 का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। फिर हम प्रश्न क्रमांक 29 को करेंगे। प्रश्न क्रमांक 129 है, अब्दुल का घर सर्दियों में बर्फ से ढका ढक जाता है। अब्दुल का घर है जो वह सर्दियों में बर्फ से ढक जाता है। गर्मी तो उसके घर में लगती ही नहीं, क्योंकि अब्दुल का घर, अब बताना क्या कारण है गर्मी नहीं लगने का। तो ऑप्शन ए लिखा ऊंचे पर्वत पर है, ऑप्शन बी पठार पर है, ऑप्शन सी मैदान में, या ऑप्शन डी है ए बी सी तीनों सही हैं। तो बताइए कि गर्मी ना लगने का क्या कारण है। तो इसका सही आंसर होगा कि वह ऊंचे पर्वत पर है, यानी ऑप्शन नंबर ए। एक सौ उनतीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, गर्मी ना लगने के कारण है कि वह ऊंचे पर्वत पर है। फिर प्रश्न क्रमांक 130 है, माँ ने छत पर एक मटके में चट्टानी नमक यानी खड़ा नमक रखा था। रात में वर्षा होने से वह पानी में बदल गया, यह परिवर्तन कहलाता है। अब बताइए नमक का पानी में बनना को किस प्रकार का परिवर्तन है, यह आपको बताना है। तो ऑप्शन ए लिखा अपरदन, अपरदन, ऑप्शन बी अपक्षय, ऑप्शन सी अनाच्छादन, ऑप्शन डी रासायनिक परिवर्तन। तो बताइए नमक का पानी में बनना किस प्रकार का परिवर्तन कहलाता है। यह परिवर्तन रासायनिक परिवर्तन है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। 130 का ऑप्शन नंबर डी सही आंसर। फिर हम प्रश्न क्रमांक आगे का करते हैं। अगला प्रश्न क्रमांक 131, तो प्रश्न क्रमांक एक सौ इकतीस को हल करने से पहले आप सभी लोग से हमारा एक निवेदन है कि आप सभी लोग यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर दें, फिर हम प्रश्न क्रमांक एक सौ इकतीस को हल करते हैं। तो देखिए प्रश्न क्रमांक एक सौ इकतीस है, एक सौ इकतीस का प्रश्न पढ़ते हैं। तो प्रश्न क्रमांक एक सौ इकतीस है, माँ देखो ना मेरी सफ़ेद शर्ट पर, माँ देखो ना मेरी सफ़ेद शर्ट पर यह जंग का दाग लग गया है। यानी जो सफ़ेद शर्ट है उस पर जंग जंग का दाग लग गया है। तो यह किस कारण हुआ होगा, यह हमें बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए लिखा गर्मी की ऋतु के कारण, ऑप्शन नंबर बी सर्दी की ऋतु के कारण, ऑप्शन सी है नमी और वर्षा के कारण, ऑप्शन डी है ऋतु परिवर्तन के कारण। तो बताना है कि जो सफ़ेद शर्ट पर जंग का दाग लग गया यह किस कारण हो, हुआ होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी नमी और वर्षा के कारण। जंग कहाँ पर लगती है? नमी और वर्षा के कारण लगती है। तो यानी इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। फिर हम प्रश्न क्रमांक 132 को करते हैं। प्रश्न क्रमांक 132 है, नदी अपनी तली की मुलायम चट्टानों पर अपरदन अधिक मात्रा में करती है तो कौन सी भू आकृति बनती है, कौन सी भू आकृति बनाती है, यह हमें बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए लिखा यू आकार की घाटी, ऑप्शन बी है डेल्टा, ऑप्शन सी बी आकार की घाटी, ऑप्शन डी महाखंडन। तो बताइए कौन सी भू आकृति बनाएगी वह? वह बनाएगी बी आ, बी आकार की घाटी, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। प्रश्न क्रमांक एक सौ तैंतीस, एक सौ तैंतीसवां प्रश्न है, उमेश ने देखा जब नदी बहुत ऊंचाई से नीचे गिरती है, यानी जब नदी ऊंचाई से नीचे गिरती है तो अपरदन द्वारा नदी कौन सी भू आकृति बना रही थी। तो इसका हमें बताना है कि जब नदी ऊपर से नीचे गिरती है तो कौन सी आकृति बनाती है। तो ऑप्शन ए लिखा गोखुर झील, या ऑप्शन बी लिखा है डेल्टा, ऑप्शन सी है जलोढ़ पंख, ऑप्शन डी है जलप्रपात। तो बताइए किस तरह की भू आकृति बनाएगी? वह जलप्रपात जैसी भू आकृति बनाएगी, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। एक सौ तैंतीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न क्रमांक एक सौ चौंतीस, एक सौ चौंतीसवां प्रश्न है, भारत की कौन सी दो नदियाँ हैं जो एस्चुरी यानी ज्वार ज्वार नदमुख बनाती हैं? तो बताइए भारत की ऐसी कौन सी दो नदियाँ हैं जो एस्चुरी बनाती हैं? ऑप्शन नंबर एक गंगा और यमुना नदी, ऑप्शन बी झेलम ब्यास नदी, ऑप्शन सी नर्मदा और ताप्ती नदी, ऑप्शन डी है गोदावरी और कृष्ण नदी। तो बताइए ऐसी कौन सी दो नदियां हैं जो एस्चुरी बनाती हैं, यानी इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी नर्मदा और ताप्ती। नर्मदा और ताप्ती हैं जो ऐसी दो नदियां हैं जो एस्चुरी का निर्माण करती हैं। फिर हम प्रश्न क्रमांक अगला करते हैं। अगला प्रश्न क्रमांक क्या है? एक सौ पैंतीस। तो एक सौ पैंतीसवां सवाल क्या है, इसको हम पढ़ते हैं। एक सौ पैंतीसवां प्रश्न है, हम उत्तरी अमेरिका के अलास्का राज्य के येलोस्टोन नेशनल पार्क में घूम रहे थे। हम उत्तरी अमेरिका के अलास्का राज्य के येलोस्टोन नेशनल पार्क में घूम रहे थे। पार्क में ज़मीन के अंदर से प्राकृतिक रूप से गर्म जल बहुत तेज गति से फव्वारे की भांति बाहर निकल रहा था, जिसे कहते हैं। अब बताइए इस घटना को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए लिखा है पाताल तोड़ कुआँ, ऑप्शन नंबर बी है भूमिगत जल, ऑप्शन सी है गीजर या ऑप्शन डी है जल स्रोत। तो बताइए इस घटना को क्या कहते हैं? इस घटना को हम गीजर कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तो 135 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। फिर प्रश्न क्रमांक 136 है, मैं भारत के मेघालय राज्य में रहता हूँ। प्रश्न क्रमांक 136 है कि मैं भारत के मेघालय राज्य में रहता हूँ, यहाँ सड़क और रेल मार्गों का विकास अन्य राज्यों की तरह नहीं हो पा रहा है, क्योंकि? तो बताइए इसका क्या कारण है कि जो यहाँ पर सड़क और रेल मार्गों का विकास अन्य राज्यों की तरह क्यों नहीं हो पा रहा है? तो ऑप्शन नंबर ए लिखा अत्यधिक गोल रंध्र है, ऑप्शन नंबर बी पहाड़ी भूमि है, ऑप्शन सी है अत्यधिक वर्षा क्षेत्र है, या ऑप्शन डी है सदाबहार वनस्पति क्षेत्र है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अत्यधिक गोल रंध्र है। यहाँ पर अत्यधिक गोल रंध्र है। तो 136 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फिर प्रश्न क्रमांक एक सौ सैंतीस है, मेरे पिता हमेशा सफ़ेद व ढीले कपड़े पहनते हैं और सिर पर भी सफ़ेद रूमाल या रूमाल या काफिया बांधते हैं ताकि काम ताकि कान हमेशा ढके रहे। माँ भी पूरे शरीर को ढकी हुआ पोशाक पहनती हैं क्योंकि हम जहाँ रहते हैं वहाँ सबसे क्रियाशील रहती वहाँ पर क्या क्रियाशील रहती है।
तो हमें इसमें बताना है कि
तो ऑप्शन नंबर ए लिखा नदी का प्रवाह, या ऑप्शन बी है समुद्र की लहरें क्रियाशील रहती हैं कि ऑप्शन नंबर सी है कि शुष्क पवन है, ऑप्शन नंबर डी हिमानी। तो बताइए कि वहाँ पर सर्वाधिक सबसे अधिक क्रियाशील क्या रहता है? तो वहाँ पर शुष्क पवनें सबसे अधिक क्रियाशील होती हैं। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। एक सौ सैंतीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। फिर हम अगला प्रश्न करते हैं, प्रश्न क्रमांक एक सौ अड़तीस। तो प्रश्न क्रमांक एक सौ अड़तीस है, उत्तर अमेरिका के पूर्वी क्षेत्र में कौन सा महासागर है? इसमें हमें यह बताना है कि उत्तर अमेरिका के पूर्वी क्षेत्र में कौन सा महासागर है। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए लिखा प्रशांत महासागर, ऑप्शन नंबर बी है अटलांटिक महासागर, या ऑप्शन सी है हिंद महासागर, ऑप्शन डी है भूमध्य सागर। तो बताइए उत्तर अमेरिका के पूर्वी क्षेत्र में कौन सा महासागर है? तो देखिए उत्तर अमेरिका के पूर्वी क्षेत्र में अटलांटिक महासागर है। कौन सा सागर? अटलांटिक महासागर, यानी एक इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। एक सौ अड़तीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी अटलांटिक महासागर। फिर प्रश्न क्रमांक एक सौ उनतालीस को करते हैं। तो एक सौ उनतालीसवां प्रश्न है, जहाँ संसार का सबसे अधिक घना कोहरा छाया रहता है लेब्राडोर की ठंडी एवं गल्फ स्ट्रीम की गर्म जलधारा मिलती हैं, वह क्षेत्र है। अब बताना है कि जहाँ लेब्राडोर की ठंडी एवं गल्फ स्ट्रीम की गर्म जलधारा मिलती हैं वह क्षेत्र क्या कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर ए लिखा है हडसन की खाड़ी, ऑप्शन नंबर बी है न्यू फाउंडलैंड, ऑप्शन सी है फ्लोरिडा, ऑप्शन डी है कैरेबियन सागर। तो बताइए कि जहाँ पर लेब्राडोर की ठंडी एवं गल्फ स्ट्रीम की गर्म जलधारा मिलती हैं तो वह क्षेत्र क्या कहलाता है। तो वह क्षेत्र न्यू फाउंडलैंड कहलाता है, न्यू फाउंडलैंड कहलाता है, यानी एक सौ उनतालीस का सही answer option number B, option number B इसका सही आंसर है। तो आज के इस वीडियो में हम प्रश्न क्रमांक यहीं तक यहीं तक के प्रश्नों को हल करते हैं। इसके आगे के प्रश्नों को हम अगले वीडियो में हल करेंगे। यदि वीडियो अच्छा लगा हो, समझ में आया हो तो चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें।